फाइनली Realme ने अपने realme 12 Pro Plus को काफ़ी दिनों पहले लॉन्च कर दिया था और जैसा कि हमने आपको प्रॉमिस किया था, आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ realme 12 Pro Plus का रिव्यू। डिटेल रिव्यू होगा जिसमें मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा, जैसे कैसी इसकी कैमरा क्वालिटी है, परफॉर्मेंस कैसी है स्मार्टफोन की डिस्प्ले, बैटरी बैकअप, हर वो चीज़ जो कि आप जानना चाहते हो। तो रिव्यू काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Realme 12 Pro Plus 5G smartphone की बात करूँ ना, तो सबसे जो इसकी मेन हाईलाइट है वो स्मार्टफोन का कैमरा ही है, क्योंकि भाई जो स्मार्टफोन का कैमरा आपकी बार मिलता है, I think Realme की पहली ऐसी सीरीज है ये, आ, नंबर सीरीज वाली बात कर रहा हूं, जहां पर हमें पेरिस्कोप लेंस देखने जाता है। और दूसरी इसकी जो सबसे बड़ी हाईलाइट है वो इसका 120x zoom देखने जाता है। तो सारी चीजें मैं आपको दिखाऊंगा, इसकी 120x zoom में कैसी क्वालिटी देखने जाती है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, इसकी वीडियो क्वालिटी कैसी है वो भी दिखाऊंगा। तो चलिए यहाँ पर इसके कैमरा के बारे में बात कर रहे थे, तो यहाँ पर मैं ट्रिपल रियर कैमरा देखने जाता है, प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का, सेकेंडरी 8 एंड थर्ड है 64 मेगापिक्सल का। यहाँ पर सोनी के लेंसेज का यूज किया गया है, सोनी IMX 890, जो कि काफी अच्छा सेंसर है, हमें काफी सारे स्मार्टफोन में देखने जाता है और हमने उसकी क्वालिटी पहले भी देखी है, तो कैमरा क्वालिटी काफी अच्छी देखने मिलती है एंड 32 मेगापिक्सल की सेल्फी देखने जाती है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो रियर साइड में आपको 4K video recording का ऑप्शन देखने जाता है। सेल्फी में हालांकि 4K video recording का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। फीचर्स भी आप यहाँ पर देख सकते हो, आपको वही night mode, street mode, video में आप देखोगे तो 4K 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो और अगर आप 1080 में शिफ्ट करोगे तो वहां पर आपको 60 FPS का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और भी इसमें काफी सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं, अगर आप उनको यूज करो तो एक प्रोफेशनल फोटोग्राफी यहाँ पर कर सकते हो लगभग मैं कहूंगा। और यहाँ पर चलिए मैं आपको स्मार्टफोन की कैमरा क्वालिटी दिखाता हूँ, क्योंकि फीचर्स तो आपने सबने देख ही लिए कि क्या कुछ फीचर देखने मिलते हैं, लेकिन अभी इस स्मार्टफोन की कैमरा क्वालिटी देखो यार, कैमरा इस स्मार्टफोन का रियली में आपको सरप्राइज करता है। बत्तीस हजार के हिसाब से भाई बेहतरीन कैमरा स्मार्टफोन में से एक स्मार्टफोन हम इसको कह सकते हैं, क्योंकि लो लाइट डे लाइट दोनों ही कंडीशंस में काफी अच्छी कैमरा क्वालिटी देता है। और अगर आप इसके पोर्ट्रेट शॉट्स देखोगे ना भाई, वो तो क्या कमाल के निकल कर आते हैं भाई, काफी अच्छी तरह से कलर्स को ये मैनेज करता है। और स्किन टोन देखोगे तो उसको भी यहाँ पर काफी अच्छी तरह से इसने मैनेज किया है। लो लाइट डे लाइट दोनों ही कंडीशंस में realme 12 Pro Plus है ना, हमें काफी अच्छी खासी कैमरा क्वालिटी यहाँ पर प्रोवाइड करवा रहा है। दूसरी बात, अगर मैं सेल्फी की बात करूँ तो सेल्फी कैमरा भी यहाँ पर हमें काफी अच्छा काम करता हुआ देखने को मिल रहा है। एज it is जैसा कि हमें रियर कैमरा में देखने मिला था भाई, जो कलर्स वगैरह को जो मैनेज करता है ना काफी अच्छी तरह से करता है। और सेम हमें सेल्फी से भी लो लाइट डे लाइट दोनों ही कंडीशन में काफी अच्छी खासी कैमरा क्वालिटी देखने को जाती है। काफी सारे दोस्तों के माइंड में क्वेश्चन था कि इसकी जो वीडियो क्वालिटी है वो हमें कैसी देखने को जाती है। तो यहाँ पर मैं 4K 30 FPS में यहाँ पर वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टेबिलिटी हमें काफी देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर भी जो कलर वगैरह है ना वो यहाँ पर भी हमें अच्छे देखने को मिल जाते हैं। सेल्फी की बात करूँ, देखो सेल्फी ऐसा नहीं कहना चाहूंगा कि क्वालिटी बेकार है, वो है भाई क्वालिटी काफी अच्छी देखने को जाती है, लेकिन मुझे इसकी स्टेबिलिटी है ना थोड़ी ही कम यहाँ पर लगी स्मार्टफोन की सेल्फी की, तो वो थोड़ी और अच्छी होती तो काफी अच्छा हो सकता था। अदरवाइज क्वालिटी वाइज यहाँ पर हम कह सकते हैं भाई रियलमी ने अब की बार कैमरा में कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया है। हाँ मुझे पता है यहाँ पर आप किस चीज का वेट कर रहे हो, आप वेट कर रहे हो इसके 120x zoom का। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ इसका 120x।
जूम टेस्ट। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 120x तक हमने यहाँ पर जूम किया है और यहाँ पर इसकी फोटोज की क्वालिटी देख सकते हो। हमने बार बार किया, पहले यहाँ पर 50x तक का जूम था, यहाँ पर आप क्वालिटी देख सकते हो एंड 120x तक का भी हमने यहाँ पर जूम किया है। जूम काफी अच्छी तरह से काम करता है, आपको यहाँ पर कोई भी इशू देखने को नहीं मिलता और इस प्राइसिंग में आपको काफी कम ऐसे स्मार्टफोन देखने मिलेंगे जो कि 120x जूम तक देखने मिलते हैं। बाकी आप बताना आपको इसकी 120x जूम वाली इमेजेस कैसी लगी, क्या आपको लगता है कि ये बेस्ट स्मार्टफोन है 120x जूम के साथ इस प्राइसिंग में। और एक चीज और मैंने देखी थी, काफी सारे दोस्त यूट्यूब पर भी बात कर रहे थे और हमारे कमेंट में भी बात कर रहे थे, इस स्मार्टफोन का सीधा कंपैरिजन कर रहे थे सैमसंग गैलेक्सी S23 ultra के जूम टेस्ट के साथ। तो क्या इन दोनों का जूम हमें करना चाहिए और क्या Realme 12 Pro Plus Samsung Galaxy S23 Ultra को जूम के मामले में टक्कर दे सकता है? आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अदरवाइज मैं नॉर्मली बात करूं स्मार्टफोन के कैमरा की, स्मार्टफोन के रियर कैमरा की, स्मार्टफोन के सेल्फी कैमरा की, स्मार्टफोन की वीडियो क्वालिटी की, तो हाँ हम एक कंक्लूजन पर निकल सकते हैं कि भाई जो स्मार्टफोन का कैमरा है ना, नो डाउट यार क्वालिटी आपको काफी अच्छी प्रोवाइड करवाता है। और 32,000 के हिसाब से स्मार्टफोन की कैमरा क्वालिटी की बात करूं तो बेहतरीन कैमरा क्वालिटी हमें देखने को मिल जाती है। अभी जो स्मार्टफोन की दूसरी मेन हाईलाइट है वो स्मार्टफोन का डिजाइन है। यहाँ पर आप देखोगे तो भाई वीगन लेदर आपको देखने को मिल जाता है, कैमरा मॉड्यूल देखोगे काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। और इस स्मार्टफोन को मैं सीधा सीधा कंपेयर करूँ रियलमी की 11 सीरीज से, तो काफी सारे दोस्त कहते हैं कि भाई कोई ज्यादा बड़ा चेंज नहीं है। भाई रियलिटी में चेंज है, अगर आपने 11 सीरीज यूज की है ना तो आपको अलग से ही पता चल जाएगा कि जो 12 सीरीज है ना उसको ज्यादा प्रीमियम बनाने की कोशिश की गई है। और यहाँ पर हम कह सकते हैं उनकी ये कोशिश भाई भरपूर पूरी भी हुई है, काफी प्रीमियम स्मार्टफोन लगता है। और एक चीज अच्छी लगी मुझे यहाँ पर, थोड़ा हल्का स्मार्टफोन देखने को जाता है, ऐसा नहीं है कि आपको ये हैवी स्मार्टफोन लगेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। और वीगन लेदर की वजह से जो हैंड्स ऑन फील निकल कर आती है वो काफी तगड़ी देखने को जाती है। मैंने इससे पहले आपको Realme 12 Pro 5G का भी रिव्यू दिखा था, अगर आपने नहीं देखा तो कोई बात नहीं, देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया। वहां पर भी मैंने एक चीज बताया था कि यहाँ पर एक चीज आप यहाँ पर कर सकते हो, मैंने पर्सनली इस चीज को फील किया और देखा है, यहाँ पर आपको बैकवर यूज करना पड़ेगा। ये चीज मैं आपको बता दूं, पहली बात है वीगन लेदर, एक रीजन तो ये है, और इस कलर में जो कलर मेरे पास है ना यहाँ पर आपको इशू नहीं होगा। जो इसका दूसरा कलर है ना बेज और जो रेड कलर है ना वहां पर आपको ज्यादा इशू आ सकता है क्योंकि वो थोड़े जल्दी डर्टी हो जाएंगे। और बैकवर्ड इसलिए भी मैं रखने कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर कर्व्ड एजेस वाली डिस्प्ले देखने को जाती है और आप सबको पता है भाई जो कर्व्ड एजेस वाली डिस्प्ले होती है ना लगती काफी अच्छी है, लेकिन भाई डैमेज काफी जल्दी हो जाती है। तो यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि यहाँ पर भाई आप बैकवर्ड जरूर यूज करना, दोनों के लिए अच्छा होगा, बैक में वीगन लेदर के लिए भी और फ्रंट में स्मार्टफोन की डिस्प्ले के लिए भी। अदरवाइज मैं बात करूं स्मार्टफोन की बैक में भाई काफी अच्छा डिजाइन देखने को जाता है, स्मार्टफोन है काफी स्लिम भी आपको देखने को मिल जाता है, ऐसा नहीं है कि भाई हैवी है या बल्कि स्मार्टफोन है, नहीं, बिल्कुल स्लिम स्मार्टफोन देखने को जाता है। फ्रंट साइड आता हूं तो यहाँ पर आप देखोगे तो मिड पंच होल डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाती है।
बेजल्स काफी कम हमें देखने जाते हैं, कर्व्ड एजेस देखने को मिल जाते हैं। भाई स्मार्टफोन की डिस्प्ले काफी अच्छी है, एमोलेड पैनल है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, 950 नीट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। नो डाउट यार स्मार्टफोन की डिस्प्ले काफी अच्छी है, आउटडोर विजिबिलिटी काफी अच्छी है। आप यहाँ पर 4K videos है इजीली यहाँ पर वॉच कर सकते हो, आपको यहाँ पर कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। और जो डिस्प्ले के कलर्स वगैरह निकल कर आते हैं तो वो भी यहाँ पर आपको काफी अच्छे देखने को जाते हैं। हाँ, काफी सारे दोस्त पूछते हैं यहाँ पर जो नेटफ्लिक्स है वो एच डी आर सपोर्ट करता है यानी देखो अभी के टाइम पर मैं बात करूँ ये नेटफ्लिक्स में एच डी आर सपोर्ट नहीं करता, लेकिन हो सकता है कि कुछ अपडेट्स के बाद वो भी इनेबल कर दे रियलमी, ज्यादा चांस है कर देगा, आपको जल्द ही वो चीजें देखने को मिल जाएंगी। एक चीज और मैं बताना चाहूंगा, इस स्मार्टफोन के स्पीकर्स के बारे में पूछते हैं काफी सारे दोस्त की कैसी है, क्या ज्यादा ही लाउड है या कम है, क्या आवाज फटती है। देखो आवाज वगैरह कुछ भी नहीं फटती है, स्पीकर्स की क्वालिटी आपको काफी अच्छी देखने को जाती है। अगर आप कोई कोई ईयरफोन्स वगैरह यूज नहीं करते, विदाउट हेडफोन्स के भी कोई कंटेंट वॉच करोगे तो आप उसको इंजॉय करोगे, आपको ऐसा नहीं है कि भाई आवाज सुनने में कम लगेगी या ऐसा कुछ भी नहीं है, काफी क्लियर वॉइस आपको देखने को मिल जाएगी। बैंड्स के बारे में बात करते हैं, काफी सारे दोस्त पूछते हैं कितने बैंड्स मिलते हैं, तो नाइन फाइव जी बैंड्स देखने को जाते हैं, फाइव जी कनेक्टिविटी है आपको काफी अच्छी देखने को जाती है। यानी ओवरऑल अगर मैं देखो ये तो मैंने थोड़ी एक्स्ट्रा चीजें आपको बता दी स्मार्टफोन के बारे में, जैसे स्पीकर्स वगैरह की बात को, लेकिन हम बात करें थे स्मार्टफोन की डिस्प्ले एंड डिजाइन के बारे में, तो मैं कह सकता हूँ भाई जो डिस्प्ले एंड डिजाइन है ना रियली में काफी तगड़ा हमें देखने को जाता है। एक प्रीमियम स्मार्टफोन आपको लगेगा, अगर आप इसको हाथ में लोगे ना तो आपको ये नहीं लगेगा कि भाई आपने कोई तीस पैंतीस हजार वाला स्मार्टफोन ले रखा है, आपको लगेगा भाई पचास साठ हजार का कोई अच्छा प्रीमियम स्मार्टफोन आपने हाथ में ले रखा है, तो भाई काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। अभी बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस की, और मुझे सच बताऊं ना स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस ही थोड़ी डिसअपॉइंट करती है, क्योंकि अगर आप स्पेशली परफॉर्मेंस के लिए स्मार्टफोन चूज कर रहे थे तो मैं आपको भाई सीधा ही डिनाई कर देता हूं, आप इस स्मार्टफोन की तरफ देखना भी मत, क्योंकि अगर आप भाई हैवी गेमर हो, आप चाहते थे भाई मुझे तो सिर्फ गेमिंग के लिए स्मार्टफोन चाहिए, तो आपको बत्तीस हजार के अंदर अगर आप थोड़े ऊपर जाते तो वहां पर भी आपको काफी सारे ऑप्शन देखने जाएंगे हैवी गेमिंग के लिए। हाई ग्राफिक्स पर जाने के लिए आपको और भी ज्यादा स्मार्टफोन देखने को जाएंगे। लेकिन हाँ, अगर आपको नॉर्मल गेमिंग करनी है, आपको ऐसा नहीं है कि भाई मुझे प्राइसिंग के हिसाब से बेटर करनी है या मुझे कंपेयर करना दूसरे स्मार्टफोन के साथ, तो आप बेसिक स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हो। यहाँ पर हालांकि आपको स्नैपड्रैगन सेवन जेन एस टू चिपसेट देखने जाता है। स्टोरेज टाइप की बात करो तो यूएफएस थ्री पॉइंट वन की स्टोरेज टाइप आपको देखने जाती है, जो कि अच्छी है, फास्ट होती है। इजीली अगर आप डाटा ट्रांसफर वगैरह करते हो तो इजीली यहाँ पर फास्टली तरीके से आपका हो जाएगा, तो वहां पर आपको कोई दिक्कत नहीं होती। हाँ चलिए मैं आपको इसके कुछ ग्राफिक्स दिखा देता हूँ कि कहाँ तक की ग्राफिक सेटिंग को ये सपोर्ट करता है। तो यहाँ पर आप हमारे डिस्प्ले पर देख सकते हो, अच्छी खासी यहाँ पर अच्छी खासी दोस्तों यहाँ पर सपोर्ट करता है। और एंटूटू बेंचमार्क स्कोर आप हमारे डिस्प्ले पर देख सकते हो, सिक्स लाख प्लस का यहाँ पर आपको एंटूटू बेंचमार्क स्कोर देखने को जाता है। देखो नॉर्मल अगर मैं बात करूँ ना गेमिंग की, तो यहाँ पर आपको कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। अगेन दोबारा वही बात कहूंगा, अगर आपको स्पेशल गेमिंग के लिए स्मार्टफोन चाहिए था तो मैं आपको कहूंगा कि आप दूसरा स्मार्टफोन देख सकते हो। लेकिन हाँ, अगर मैं बैटरी की बात करूँ ना तो भाई पांच हजार एम एच की बैटरी देखने जाते हैं, सिक्सटी सेवन वोल्ट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने जाता है। और चार्जिंग की आप इस चीज से एक्सपेक्ट कर सकते हो, मैंने स्मार्टफोन के अंदर एक घंटे तक गेमिंग की थी और वहां पर सच बताऊं मुझे कितना बैटरी कम हुआ था, ये वहां पर हमें 17 से 18% ही बैटरी कम हुई थी सिर्फ एक घंटे के अंदर। तो इससे आप इसका बैटरी का अंदाजा लगा सकते हो आपको कितनी अच्छी बैटरी देखने को मिल जाती है स्मार्टफोन में। इजीली मैं तो कहूंगा नॉर्मल यूज करोगे ना, एक दिन से ज्यादा का इजीली आपको बैटरी बैकअप स्मार्टफोन में मिल जाता है। और यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है 67 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट, जो कि आपको लगभग 45 मिनट्स के अंदर स्मार्टफोन को फुली चार्ज कर देता है। तो फास्ट चार्जिंग देखने को जाती है, अच्छी बात है, और अच्छा जल्दी भी फास्ट चार्ज कर देता है। हाँ, यहाँ पर हम कह सकते हैं भाई बत्तीस हजार तक, यहाँ पर अगर मैं 100 वोल्ट का फास्ट चार्जर मिलता, 120 वोल्ट का फास्ट चार्जर मिलता तो और भी अच्छा हो सकता था, लेकिन भाई अभी 67 ही मिल रहा है तो हमें इससे ही काम चलाना पड़ेगा। और अदर चीजों की बात करूँ, जैसे दोस्तों बात करता हूँ, इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने जाता है, काफी अच्छी तरह से काम करता है, काफी फास्टली काम करता है, आपको कोई भी इशू देखने को नहीं मिलता। फेस अनलॉक है वो भी आपको काफी अच्छा काम करता हुआ देखने को मिल जाता है। एक चीज और बता देता हूँ, काफी सारे दोस्त मुझे बार बार पूछते हैं कि क्या यहाँ पर प्री इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन देखने को मिलती है, तो हाँ भाई यहाँ पर प्री इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन आपको देखने को मिलती है, लेकिन आप अच्छी बात है कि उनको अनइंस्टॉल कर सकते हो और इतनी ज्यादा भी नहीं मिलती है अगर मैं इसको कंपेयर करूँ इसके प्रीवियस स्मार्टफोन से। तो ये थी दोस्तों realme 12 Pro Plus के बारे में मेरा रिव्यू। मैंने अपना ओवरव्यू आपके साथ शेयर किया, अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर किया कि कैसा स्मार्टफोन, क्या हमें खरीदना चाहिए या नहीं। हाँ, अभी खरीदने वाली बात पर आ जाते हैं कि बत्तीस हजार के हिसाब से कैसा स्मार्टफोन। देखो अगेन कहूंगा, मैंने 12 प्रो में भी यही कहा था, अगर आपको प्राइसिंग के हिसाब से best look and design, best camera चाहिए तो नो डाउट मैं आपको इस स्मार्टफोन को रिकमेंड करूंगा। और हाँ, बेस्ट बैटरी बैकअप भी चाहिए तो आप इस स्मार्टफोन को आंख बंद करके खरीद सकते हो, आपको कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन हाँ, अगर आपको चाहिए कि भाई मुझे तो गेमिंग चाहिए फाड़ू वाली, तो आप वो चीज़ देखो, सच बता रहा हूँ, इस स्मार्टफोन में नहीं कर सकते हो, आपको उसके लिए दूसरे स्मार्टफोन को देखना होगा। तो ये था दोस्तों एक review realme 12 Pro Plus 5G smartphone का। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताना। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट में। जय हिंद।